सिकंजी बहुत पीए होंगे लेकिन आप मेरी स्टाइल का सिकंजी पीजिए सबसे पहले दो अनार लिए उसको इस तर से छिल लेंगे और मिक्सर जार में हम डाल देंगे दो बड़े साइज के अनार है अब इसमें हम 2 टी स्पून चीनी डालेंगे अब इसको हम पीछ लेंगे फाइन पेस्ट नहीं करेंगे इसका जूस निकालना है हमको अब अनार के जूस को हम स्टेंड कर लेंगे हलका से क्रस्ट करने से बीज नहीं पीछाता है तो कड़वा भी नहीं होगा अब इसमें हाथों से क्रस्ट किया हुआ पुदीना डाल देंगे ताकि इसका भी फ्लेवर आजाए वन टीजबूर नीबू डालेंगे रोस्टेड छुटकी भर जीरा डालेंगे और छुटकी भर कालना मदगे इसको अछी निक्स करनेंगे आप चाहें तो इसमें सोडा भी डाल सकते हैं काफी टेस्टी लगता उससे एकदम मार्किटी स्टाइल हो जाएगा अब हम इसमें बरफ डाल देंगे जितना आपको ठंडा पीना हो उसी साफ से बरफ डाल दीजेगा लीजे हमारा हेल्दी अटेस्टी अना शिकंजी बनके तयार है एकदम फटा फट से एकब जरूर ट्राइ कीजेगा पसंद आए तो प्लीज लाइक अब सब्सक्राइब